नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। जिले भर में धूमधाम से की जा रही है मां सरस्वती की पूजा अर्चना। कई शैक्षणिक संस्थानों में सांस्कृतिक कार्यक्रम का हुआ आयोजन। शहर में सरस्वती पूजा को लेकर कोतवाली थाना से निकाला गया फ्लैग मार्च। सिटी डी एस पी ने शांति बनाए रखने की लोगों से की अपील। Munger पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी, तीन हथियार तस्कर एक सौ तीस राउंड गोली के साथ गिरफ्तार। बेतिया में कन्हैया की होने वाली सभा को जिला प्रशासन से नहीं मिली अनुमति, लोगों ने लगाए गो बैक के नारे। और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के शहादत दिवस पर कई कार्यक्रम का हुआ आयोजन, पुष्प अर्पित कर लोगों ने किया नमन। और अब खबरें विस्तार से। ज्ञान, बुद्धि और विद्या की देवी मां सरस्वती की पूजा गुरुवार को जिले भर में धूमधाम से मनाई गई। इस दौरान सरकारी, गैर सरकारी समेत सभी शैक्षणिक संस्थानों में छात्र छात्राओं ने मां सरस्वती की पूजा अर्चना पूरे विधि विधान के साथ की। bhagalpur के विभिन्न इलाकों में पूजा को लेकर लोगों के बीच काफ़ी उत्साह देखा गया। सरस्वती पूजा को लेकर कई स्थानों पर आकर्षक पंडाल का निर्माण किया गया है। मां सरस्वती की प्रतिमा स्कूल, कॉलेज, संस्थानों, मोहल्ले के अलावा घरों में भी स्थापित की गई है। kahalgaon, Nathnagar, jagdishpur, naugachiya, Pirpainti, sabour, sanhola समेत कई जगहों पर मां की प्रतिमा स्थापित कर सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। वहीं bhagalpur के जी डी गोयनका पब्लिक स्कूल में बसंत पंचमी धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान बच्चों ने मां सरस्वती की पूजा की। इसके बाद अभिभावकों, शिक्षकों एवं विद्यालय कर्मियों की उपस्थिति में सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए गए। मौके पर निर्देशिका डॉक्टर निहारिका भारती एवं सचिव मीना तिवारी ने बच्चों को शुभकामनाएं दी और सरस्वती पूजा को भारतीय संस्कृति का अहम हिस्सा बताया। वहीं रेकाबगंज स्थित A B C plus two public school में मां सरस्वती की प्रतिमा स्थापित कर पारंपरिक विधि विधान से पूजा अर्चना की गई। इस दौरान स्कूल के निदेशक विनय कुमार ने कहा कि मां सरस्वती की कृपा से ही मनुष्य में ज्ञान, गुण, बुद्धि और विवेक आता है। मौके पर स्कूल के कई शिक्षक और काफ़ी संख्या में छात्र छात्राएं मौजूद थे। इधर सरस्वती पूजा को लेकर छात्रों के बीच काफ़ी उत्साह देखा गया। bhagalpur में सरस्वती पूजा पर एस एम कॉलेज के शिक्षक और छात्राओं से बात की हमारे संवाददाता सैयद इनामुद्दीन ने।
सुबह से ही लोग माँ सरस्वती ज्ञान की जो देवी है उसकी पूजा कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से छात्राओं की भीड़ है। काफ़ी संख्या में छात्रा जो है तो माँ सरस्वती की पूजा अर्चना कर रहे हैं। इसी के साथ हमारे साथ कुछ शिक्षक हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं कि यह जो आज जो सरस्वती पूजा है यह क्या संदेश देता है, बताइए मैम, क्या संदेश देता है?
आज पूरे देश में सरस्वती पूजा का आयोजन किया गया है। यह एक ऐसा अवसर है जिसमें छात्राएं पूरी भक्ति निष्ठा के साथ विद्या की देवी माँ सरस्वती की आराधना करती हैं, पूजा करती हैं और पूरे जोश और उत्साह के साथ विभिन्न तरह के नाच गानों के साथ इसको एंजॉय करती हैं। ये छात्राएं
जितने भी शैक्षणिक संस्था हैं उसमें जो है तो जो छात्र वहाँ पढ़ते हैं वो माँ सरस्वती की पूजा कर रहे हैं, आराधना कर रहे हैं। शिक्षक हैं उनसे बात करते हैं। बताइए सर, क्या संदेश होगा आज आप?
शिक्षा मानव को सशक्त बनाता है, उसमें आत्मबल लाता है। आज का दिन बिल्कुल पुनीत अवसर है। छात्राएं माँ सरस्वती की आराधना करती हैं, उनकी पूजा अर्चना करती हैं। पूरे देश में मनाया जा रहा है। हम यही संदेश देना चाहेंगे कि शिक्षा के माध्यम से आप समाज और राष्ट्र को बदल सकते हैं, क्योंकि शिक्षा एक ऐसा माध्यम है जिससे आप अपने आप को मजबूत करते हैं, उससे समाज को और राष्ट्र को भी बदलने की बात हो सकती है।
शिक्षा का योगदान राष्ट्र को बदलने में महत्वपूर्ण होता है। दूसरे भी शिक्षक हैं उनसे भी जान लेते हैं। सर आप बताइए क्या होगा?
आज पूजा, आज सरस्वती,
हाँ, आज आज का दिन जो है वह है कि ज्ञान की वृद्धि जो देती है सरस्वती, उसके आराधना का है। मतलब कि आप ज्ञान अर्जित कीजिए, और या ज्ञान जो है वह दुनिया के जितने जितने विकास का जो भी रास्ता है वह ज्ञान से ही खुलता है।
विकास का जो भी रास्ता है वह ज्ञान से खुलता है। कुछ छात्राएं उनसे सीधा बातचीत कर लेते हैं। आप बताइए कैसे बना रहे हैं इस, इस इसे आज, आप बताइए।
हम मना रहे हैं कि पूजा करते हैं, इन्हीं के दिया हुआ है, हम इनसे सिखाते हैं जो भी है, तो फिर पढ़ते हैं इन्हीं से। ये मेरी माँ है, इनको मनाते हैं बहुत ये पूजा पाठ करके।
आप बताइए।
हम लोग आज खा मतलब फास्टिंग रखे थे। पूजा होने के बाद हम लोग खाना खाए और हम लोग बहुत दिन से माँ सरस्वती माँ सरस्वती की पूजा के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे ताकि ये बहुत अच्छे ढंग से हो पाए और उसके लिए हम लोग बहुत सारी व्यवस्था भी करते हैं।
उसको दे दो।
कई दिनों से लोग जो है तो माँ सरस्वती की पूजा के लिए तैयारी कर रहे थे, शैक्षणिक संस्थाओं में तैयारी चल रही थी। कुछ दूसरी छात्राएं हैं उनसे बातचीत कर लेते हैं। आप बताइए किस तरीके की तैयारी थी आपकी?
हम लोग अपने अनुसार काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयारी किए हैं, क्योंकि हम लोग करीबन एक महीने से तैयारी में जुटे हुए थे। हर दिन हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया है और हमारा मेहनत शायद आप लोगों को नज़र आ रहा होगा।
काफ़ी दिनों से लोग मेहनत कर रहे थे माँ सरस्वती की पूजा को लेकर के, काफ़ी तैयारी चल रही थी। bhagalpur में उत्साह का माहौल है। आपने देखा कि किस तरीके से शिक्षक, छात्र, छात्राएं सब उत्साहित है। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, silk TV, bhagalpur.
Saraswati पूजा को लेकर जिले भर में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। पाँच सौ से अधिक स्थानों को चिन्हित कर दंडाधिकारी और पुलिस बलों की तैनाती की गई है। bhagalpur शहरी क्षेत्र समेत नाथनगर, सबौर, लोधीपुर, jagdishpur, गोराडीह, अकबरनगर, sultanganj समेत कई स्थानों पर पुलिस पदाधिकारियों को लगाया गया है। वहीं पूजा के दौरान शहर में शांति व्यवस्था बनी रहे, इसको लेकर गुरुवार को कोतवाली थाना से फ्लैग मार्च निकाला गया।
फ्लैग मार्च का नेतृत्व सिटी डी एस पी राजवंश सिंह ने किया। काफी संख्या में पुलिस बल और थानाध्यक्ष के साथ डी एस पी ने शहर के विभिन्न चौक चौराहों का भ्रमण किया और लोगों से शांतिपूर्ण तरीके से बसंत पंचमी मनाने की अपील की। वहीं एस एम कॉलेज रोड में जैसे ही डी एस पी पहुंचे वैसे ही मनचलों के बीच हड़कंप मच गया। पुलिस प्रशासन की ओर से खंजरपुर इलाके में सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किया गया है। इस दौरान पुलिस ने कई युवाओं से रोककर पूछताछ की। वहीं शेरनी दल समेत कई थाना की पुलिस एस एम कॉलेज रोड में गश्ती करती दिखी। डी एस पी राजवंश सिंह ने जिले भर में मुकम्मल सुरक्षा का दावा किया।
आगामी सरस्वती पूजा को लेकर के विश्वास बहाली के लिए फ्लैग मार्च किया जा रहा है, जो शहर के तमाम संवेदनशील स्थानों से गुजरेगा।
हथियार एवं गोलियों की तस्करी करने वाले अंतरजिला गिरोह के तीन शातिर अपराधी को Munger पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए हथियार तस्करों के पास से पुलिस ने सात पॉइंट छह पाँच एम एम की एक सौ तीस जिंदा गोलियां बरामद की है। Munger एस पी लिपि सिंह ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर हथियार तस्करों के संबंध में जानकारी दी। एस पी ने कहा कि हथियार तस्कर गिरोह के मूवमेंट की सूचना मिली थी, जिसके बाद ए एस पी हरिशंकर कुमार के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। इस दौरान टीम में शामिल पुलिस अधिकारियों ने छापेमारी की और मौके से तीनों हथियार तस्कर को दबोच लिया। एस पी ने कहा कि तीनों अपराधी गोलियों की डीलिंग करने Munger पहुंचा था। साथ ही एस पी ने बताया कि फिलहाल पकड़े गए सभी हथियार तस्करों से पूछताछ की जा रही है। छापेमारी टीम में कासिम बाजार थानाध्यक्ष शैलेश कुमार, जमालपुर थानाध्यक्ष रंजन कुमार सहित काफी संख्या में पुलिस बल मौजूद थे।
उनतीस तारीख को रात्रि में एक सूचना मिली कि जिला जिल, अंतर जिला स्तर का जो तस्कर है उस वो उसकी गतिविधि हमारे एरिया में हो रही है। तो त्वरित कार्रवाई करते हुए एक स्पेशल टीम का गठन किया गया, जो कि ए एस पी सदर की अध्यक्षता में उसको लीड किया गया और उसमें कासिम बाजार थाना के थाना प्रभारी और जो स्पेशल सेल के टीम के लोग हैं तो उन लोगों ने छापामारी की। छापामारी में तीन लोगों को हिरासत में लिया गया, जिसमें से एक रहने वाला है खगड़िया का, जो कि सप्लायर था, जो कि लेकर के आया था, जिसका नाम उदय शाह हुआ, वो बछौटा का रहने वाला है। और इसका टाई अप था यहाँ पे कारू ताती हैं जमालपुर के रहने वाले, वो और उसका एक भगना है सुमित कुमार, उसके साथ इन लोग का ये तस्करी का काम यहाँ चलता है। तो ये जो उनकी उनके पास से एक सौ तीस पीस सात पॉइंट छह पाँच एम एम जो रेगुलर पिस्टल की गोलियां हैं वो मिली हैं और इसको ये लोग जो है एंकलेट के माध्यम से जो थाई में पहनते हैं उसमें ये लोग छुपा करके ले जा रहे थे।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के शहादत दिवस पर सत्याग्रह की धरती चंपारण से गुरुवार को हमारा देश हमारा संविधान बापूधाम से गांधी मैदान यात्रा की शुरुआत करने छात्र नेता कन्हैया कुमार बेतिया पहुंचे, जहां कन्हैया को भारी विरोध का सामना करना पड़ा।
कई जगहों पर लोगों ने बैनर पोस्टर लेकर कन्हैया के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए गो बैक के नारे लगाए। दरअसल जिला प्रशासन ने विधि व्यवस्था को देखते हुए बेतिया में कन्हैया की होने वाली सभा को अनुमति नहीं दी। इसके बावजूद कन्हैया के साथ हजारों की संख्या में उसके समर्थक भितिहरवा आश्रम पहुंचे। गौरतलब है कि गुरुवार को शुरू होने वाली यात्रा के तहत उनतीस फरवरी को पटना के गांधी मैदान में जागो जगाओ देश बचाओ नागरिकता बचाओ रैली का आयोजन किया जाएगा।
आप सबको सबसे पहले आप इतनी संख्या में हमारे साथ बापू आश्रम आए हैं, बापू धाम आए हैं, इसके लिए आपको धन्यवाद देते हैं। और दूसरी बात दूसरी बात आप सब जानते हैं कि आज गांधी जी का बलिदान दिवस है और आज ही के दिन गोडसे ने गांधी जी की हत्या कर दी। और आप ये जान लीजिए कि गांधी जी के हत्या के प्रयास छह बार किए गए थे, छह बार।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर देश भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। लोगों ने गांधी जी को याद कर उन्हें नमन किया। वहीं bhagalpur में भी शहादत दिवस पर गांधी शांति प्रतिष्ठान केंद्र में पुष्पांजलि सभा का आयोजन किया गया। इसके बाद लोगों ने दो मिनट का मौन रखकर महात्मा गांधी के प्रति श्रद्धा सुमन अर्पित किया। समाजसेवी प्रकाश चंद्र गुप्ता और वासुदेव भाई ने कहा कि आज ही के दिन वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। मौके पर मौजूद लोगों ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आदर्शों और मूल्यों पर चलने की बात कही। साथ ही महात्मा गांधी के शहादत को याद किया।
महात्मा गांधी को आज के दिन गोली मारी थी, उनकी याद में आज शहीद दिवस पूरे भारत में मनाया जाता है। ठीक ग्यारह बजे मौन प्रार्थना होती है, उनकी याद में दो मिनट का मौन रखा जाता है और उसके बाद सर्वधर्म प्रार्थना और भजन का कार्यक्रम होता है।
वहीं तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के पी जी गांधी विचार विभाग में सर्वधर्म प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। इसके बाद विभाग के शिक्षक, छात्र और गांधीवादी विचारधारा से जुड़े लोगों ने महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें नमन किया। विभागाध्यक्ष डॉक्टर विजय कुमार ने बताया कि शहादत दिवस पर प्रतिवर्ष मौन सभा और सितार वादन का आयोजन किया जाता है। इस अवसर पर डॉक्टर अमित रंजन, डॉक्टर उमेश प्रसाद, मनोज दास, उमेश कुमार समेत कई लोग मौजूद थे।
आज पूरा राष्ट्र राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का शहादत दिवस मना रहा है। इसको लेकर देश भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। जगह जगह मौन सभा, प्रार्थना सभा, सर्वधर्म सभा हो रही है। जो महात्मा गांधी का जो आज़ादी की लड़ाई में योगदान था उसको लेकर लोग याद कर रहे हैं, श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। आज के ही दिन महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। इसको लेकर के पूरा देश इस दिन को शहादत दिवस के रूप में मनाता है। bhagalpur में भी कई कार्यक्रम हो रहे हैं। गांधी शांति प्रतिष्ठान विश्वविद्यालय का जो गांधी स्नातकोत्तर गांधी विचार विभाग है उसमें भी अनेक कार्यक्रम हुए हैं। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, silk TV, bhagalpur.
रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए silk TV के साथ।
जी हां, अब आपके शहर bhagalpur में विश्व स्तरीय पढ़ाई की सुविधा पहली बार। G D Goenka public school, C B S E curriculum, nursery से सेवेंथ तक की पढ़ाई, centralised air condition campus, A C bus with G P S and C C T V. चाहे आवासीय हो या डे स्कॉलर, बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए पढ़ाई के साथ साथ योग, खेल, कला और ई लाइब्रेरी भी। हमारा पता है G D Goenka public school, Jichho, Bisanpur, Bhagalpur. Contact number seven six seven two eight zero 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 one zero. Admission is going on.
Cancer से डरे नहीं, कैंसर से संघर्ष करें और साहस रखें। सही समय और सही जगह पर इलाज करवाने से आप इस संघर्ष में हमेशा आगे रहेंगे और इस संघर्ष में आपके साथ है भारत विख्यात हॉस्पिटल समूह नारायणा हेल्थ। ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें nine one nine nine four four six five seven one. याद रहे nine one double nine four four six five seven one, Narayana health. Break के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं silk TV. केंद्रीय काली पूजा समिति के महामंत्री चिरंजीवी यादव उर्फ धूरी यादव हत्याकांड मामले में फरार चल रहे आरोपी मिकाइल के घर की गुरुवार को कुर्की जब्ती की गई। ततारपुर थानाध्यक्ष सुबोध कुमार के नेतृत्व में आरोपी के आशानंदपुर स्थित घर से सभी सामानों को पुलिस ने जब्त कर लिया। इस दौरान घर में रखे चौकी, टेबल, कुर्सी, गैस चूल्हा सहित काफी सामान को पुलिस ने अपने साथ ले गई। थानाध्यक्ष सुबोध कुमार ने कहा कि कोर्ट से कुर्की जब्ती वारंट निर्गत किया गया, जिसके बाद कार्रवाई की गई।
दो सौ छियासी उन्नीस धूरी यादव हत्याकांड का अभियुक्त है और मिकायला अभियुक्त है जो फिलहाल चल रहा था, उसी घर की जब्ती।
महात्मा गांधी के शहादत दिवस पर गुरुवार को bhagalpur के घंटाघर चौक पर एक दिवसीय उपवास का आयोजन किया गया। उपवास पर बैठे लोगों ने देश में चल रही राजनीति की निंदा की, साथ ही नागरिकता संशोधन कानून एन पी आर और एन आर सी को देश की गंगा जमुनी संस्कृति के लिए घातक बताया। उपवास पर बैठे टी एम बी यू के D S W doctor Yogendra Mahato, Paridhi के उदय राहुल समेत कई समाज सेवियों ने मोदी सरकार के कार्यों की आलोचना की।
संसद ने जो कानून पास किया है उसमें लोकतंत्र की हत्या हो। हम सारे लोग पूज्य बापू की शहादत दिवस में सरकार के खिलाफ बैठे हुए, जो सरकार है उसके खिलाफ बैठे हुए हैं और मांग कर रहे हैं कि जो राष्ट्र को विभाजन करने वाला जो कानून है उसको आप वापस लें, सी ए ए वापस लें।
और गॉडसे ये नहीं चाहते थे। वे विशेषाधिकारवादी, वर्चस्ववादी संविधान चाहते थे, इसलिए गांधी की हत्या की गई। गांधी ने देश को राष्ट्र में बदलने की कोशिश की। इस देश के दलित, मुसलमान, आदिवासी, महिला और जो विभिन्न भौगोलिक क्षेत्र थे, सबको मिलाकर राष्ट्र बनाने की प्रक्रिया गांधी ने शुरू की। आज गांधी शहादत दिवस पर आज हम लोग बैठे हैं कि अभी जो देश में काला कानून लाया गया है, सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट, और उसके जरिए फिर एन आर सी और एन पी आर को जो लाया जा रहा है, ये गांधी के विचारों के बिल्कुल विपरीत है।
वहीं bhagalpur स्टेशन चौक पर भाकपा, भाकपा माले और आयसा के बैनर तले लोगों ने सत्याग्रह किया। इस दौरान सी पी एम के जिला मंत्री दशरथ प्रसाद ने कहा कि केंद्र सरकार सत्ता का दुरुपयोग कर रही है, देश की जनता सड़क पर है और सरकार के मंत्री गलत बयानबाजी करते हैं। मौके पर मौजूद महेश यादव, गौरी शंकर राय और प्रवीण कुशवाहा ने सरकार से सी ए ए, एन आर सी और एन पी आर को वापस लेने की मांग की।
दलों की तरफ से पूरे बिहार में गांधी जी की शहादत दिवस पर हम लोग सत्याग्रह पर बैठे हुए हैं। एन आर सी, एन पी आर और सी सी ए के विरोध में हमारा यह धरना है। लोकतंत्र को बचाने के लिए हमारा यह धरना है। संविधान के ऊपर हमले के खिलाफ हमारा यह धरना है। धर्मनिरपेक्षता को बचाने के लिए हमारा यह धरना है। और यह हमारा धरना आज पूरे बिहार में है, जिसमें वाम दलों की तरफ से यह किया जा रहा है।
चांदन थाना क्षेत्र के सिलजोड़ी पंचायत स्थित कसई गांव में बीती रात बुधवार को दहेज के खातिर ससुराल वालों ने फंदा लगाकर बहू की हत्या कर दी, जिसके बाद साक्ष्य को मिटाने के लिए परिजनों ने आनन फानन में पदनदाहा जोर ले जाकर शव को जला दिया और पकड़े जाने के डर से सभी सदस्य घर छोड़कर फरार हो गए। मामले को लेकर मृतका की मां प्रेमा देवी ने चांदन थाना में लिखित आवेदन दिया और बताया कि उसकी तेईस वर्षीय बेटी ममता देवी का विवाह तीन वर्ष पूर्व कसई गांव निवासी मित्तल यादव के पुत्र पप्पू यादव से हुई थी, जिसके बाद दहेज की मांग को लेकर ससुराल वालों ने लगातार ममता देवी को प्रताड़ित करते थे एवं मोटरसाइकिल की डिमांड कर रहे थे। मामले को लेकर चांदन थाना अध्यक्ष नीरज तिवारी ने बताया कि दोषी के विरुद्ध एफ I R दर्ज कर ली गई है और जल्द ही सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
मार के मैंने जो है फेंक दिया गया है घर के आसपास बगल में।
नाम क्या था उसका?
है?
नाम क्या था?
नाम था ममता।
ममता देवी। शादी कब हुई थी उसकी?
ममता देवी।
शादी कब हुई तीन साल।
थी उसकी? तीन साल के आसपास।
किसके साथ?
पप्पू यादव के साथ।
पप्पू यादव के।
कहाँ के रहने वाले हैं पप्पू यादव?
कसे।
ब्याही में।
kahalgaon अनुमंडल के एकचारी महागामा मुख्य सड़क मार्ग दिग्घी के समीप गुरुवार को एस एच इंटरनेशनल स्कूल का दूसरा स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ प्रधानाचार्य हेमंत कुमार ने किया। इस दौरान स्कूली छात्र छात्राओं द्वारा रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम की शानदार प्रस्तुति दी गई। वहीं धूम्रपान विषय पर वाद विवाद एवं निबंध प्रतियोगिता भी आयोजित किया गया। छात्रों ने गीत एवं लघु नाटक के माध्यम से समाज में फैली कुरीतियों को लेकर आम लोगों को जागरूक किया। पूर्व विधायक अशोक कुमार भगत ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र में काफ़ी प्रतिभावान बच्चे हैं, जिसे विद्यालय प्रबंधन द्वारा तराशा जा रहा है। इस अवसर पर प्रबंधक चंद्ररमन शाह समेत काफ़ी संख्या में छात्र एवं अभिभावक मौजूद थे। Munger एस पी लिपि सिंह के निर्देश पर गठित टीम ने लूटपाट करने वाले गैंग के छह शातिर बदमाशों को दबोच लिया। पकड़े गए अपराधियों के पास से पुलिस ने चार हथियार बरामद किया है। गुरुवार को एस पी लिपि सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पकड़े गए अपराधियों के संबंध में विस्तार से जानकारी दी। एस पी ने कहा कि पकड़े गए सभी बदमाश पूरब सराय इलाके में बड़ी डकैती की घटना को अंजाम देने की फिराक में थे, जिसके बाद गुप्त सूचना के आधार पर ए एस पी हरिशंकर कुमार के नेतृत्व में विशेष टीम का गठन किया गया, जिसके बाद टीम में शामिल पुलिस अधिकारियों ने घेराबंदी कर सभी अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया। एस पी ने कहा कि पकड़े गए अपराधियों ने ए टी एम लूट, चोरी, छिनतई सहित हाल के दिनों में कई घटनाओं में अपनी संलिप्तता स्वीकार की है। साथ ही एस पी ने इसकी गिरफ्तारी को लेकर कई चौंकाने वाले खुलासे भी किए हैं।
सत्ताईस JANUARY को संध्या के समय गुप्त सूचना मिली पूरब सराय ओ पी को कि बसंती तालाब एरिया में कुछ क्रिमिनल्स जुटे हुए हैं और किसी घटना को अंजाम दे सकते हैं। त्वरित कार्रवाई करते हुए ए एस पी सदर महोदय के अंतर्गत एक टीम का गठन किया गया, जिसमें थानाध्यक्ष कोतवाली, पूरब सराय, कासिम बाजार और डी आई you cell, उन लोगों ने जाकर के छापामारी की बसंती तालाब में। तो वहाँ पर जो है पांच अपराधी पकड़े गए और उन्होंने कबूल किया कि जो बीती इसी महीने जो तीन चार जो घटनाएं हुई हैं लूट और चोरी की, तथा जिसमें एक पुलिस लाइन में जो ए टी एम तोड़ करके चोरी का प्रयास किया गया था, उसका बयान उन्होंने स्वीकार किया है। तो उनके पास से जो है चार देसी कट्टा, करीब पाँच तीन सौ पंद्रह बोर की गोली और बहुत सारा चोरी का सामान जो था उनके पास से मिला, जिसमें बहुत ढेर सारे मोबाइल चार्जर्स हैं, ए टी एम कार्ड्स हैं, करीब चवालीस सौ रुपये हैं, घड़ी है, ईयरफोन्स हैं और भी इस तरीके का सामान उन्होंने इनके पास से बरामद हुआ।
और अंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। जिले भर में धूमधाम से की जा रही है मां सरस्वती की पूजा अर्चना। कई शैक्षणिक संस्थानों में सांस्कृतिक कार्यक्रम का हुआ आयोजन। शहर में सरस्वती पूजा को लेकर कोतवाली थाना से निकाला गया फ्लैग मार्च। सिटी डी एस पी ने शांति बनाए रखने की लोगों से की अपील।
Munger पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी, तीन हथियार तस्कर एक सौ तीस राउंड गोली के साथ गिरफ्तार। बेतिया में कन्हैया की होने वाली सभा को जिला प्रशासन से नहीं मिली अनुमति, लोगों ने लगाए गो बैक के नारे। और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के शहादत दिवस पर कई कार्यक्रम का हुआ आयोजन, पुष्प अर्पित कर लोगों ने किया नमन। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए silk TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।